नमस्कार दोस्तों, आपका मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं RK TRADING। तारीख है 6 दिसंबर 2021 और यहाँ पे 7 दिसंबर 2021 के लिए NIFTY के फार्मा, मेटल, IT और साथ ही FINANCIAL स्टॉक के आंसर्स लेकर हाजिर हूँ। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले स्थिति फार्मा के इंडेक्स की, उसके बाद सारे मेटल और IT के भी देखेंगे, फिर फाइनेंशियल पर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले इंडेक्स की बात कर लेते हैं। बता दूं RK TRADING मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो ज़रूर डाउनलोड कर सकते हैं। लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के साथ साथ आपको मार्केट रिलेटेड खबरें जानकारी भी मिलती रहती है। तो देखिए कल मैंने फार्मा इंडेक्स के बारे में क्या बोला था। अगर आप लोग कंटिन्यू फॉलो करते हैं इस वीडियो को तो मैंने कल फार्मा में बोला था कि 13,400 के नीचे आने पे ये आपको 13,200 तक के भी लेवल दिखा सकता है, जिसकी वजह से फार्मा में गिरावट आ सकता है। ये बात क्लियरली हम लोगों ने बात कर लिया था कल ही। और अब ये दो बार, जैसे देखिए पिछले बार भी एक बार यहाँ से आके एक अच्छा बाउंस रिकवरी दिखाया था, तो उम्मीद करिए कि रिकवरी दिखाए। लेकिन पिछले बार की क्लोजिंग में और इस बार की क्लोजिंग में बहुत अंतर है। इस बार का क्लोजिंग बिल्कुल लो के पास में किया है तो गिरावट के चांस, तोड़ने के चांस बन सकते हैं। अगर ये 13,150 के नीचे निकलता है, 13,160 के नीचे निकलता है तो 13,000 तक गिर सकता है, जिसकी वजह से फार्मा में और भी गिरावट बढ़ सकता है। इसको ध्यान में रखेंगे। अगर बाउंस करना है तो यही सही जगह है। एस्ट्राजेनेका की बात करें यहाँ से, तो एस्ट्राजेनेका में मामला जो है ऊपर 3200 के ऊपर खुलेगा सही, नहीं तो अदरवाइज अभी अवॉइड करके चलेंगे। और अरबिंदो फार्मा की बात करें तो ये देखिए अगर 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 कोविड, अगर कोरोना या ओमिक्रॉन कुछ भी आना होता तो ये स्टॉक, सारे स्टॉक फार्मा में ना तेज़ हो जाते। फार्मा को नहीं गिरना चाहिए था कम से कम, क्योंकि ओमिक्रॉन है तो दवाई का खर्चा होगा, बिक्री होगा, तो फार्मा आखिर क्यों गिरा, इस बात पे चर्चा करेंगे हम लोग। क्या कारण है ये सब चीज़ों पे समझेंगे। अगर ओमिक्रॉन का डर है तो गिरना ही नहीं चाहिए फार्मा को, क्लियर है ना। तो इस बात पे बात करेंगे आगे, पहले इसको कंप्लीट कर लेते हैं हम लोग, है ना, एक वीडियो बना दूंगा। और अरबिंदो फार्मा ऊपर की साइड में हम लोग छः सौ सात छः ऊपर की तरफ में, तो ये तो 700 का हेवी रेजिस्टेंस है, लेकिन 690 को भी ब्रेक कर जाए तो काफ़ी बात है। 650 के नीचे आता है तो एक बार ये टारगेट आपको 630 तक दिखा सकता है। बायोकॉन की बात करें 370, 375 इसके ऊपर जाने के बाद खुलेगा रैली, अदरवाइज नीचे 350 तक गिर सकता है। कैडला हेल्थ केयर की बात करें तो कैडला हेल्थ केयर में देखिए अपने इंपॉर्टेंट लेवल को होल्ड कर रहा है, पकड़ के बैठा हुआ है। अगर ये किसी भी कारणवश अपने लोअर लेवल को ब्रेक कर गया 450 के नीचे कल, तो 440 तक गिर सकता है। सिप्ला की बात करें तो देखिए मैंने कल भी कहा था 920 के अगर नीचे रहता है तो उसको सेल करिए, 20 पॉइंट आपको मिल जाएंगे, 880 तक आ जाएगा। देखिए 915 से सेल किया तो 895 तक आया ना 20 पॉइंट, तो इसका हिसाब किताब है, इसका हिसाब किताब पे भी वीडियो बना दूंगा। तो यहाँ देखिए 880 तक के नेक्स्ट टारगेट बन सकते हैं अगर ये 890 के नीचे आता है। नहीं, अगर ये 900 के ऊपर जाता है तो ज़्यादा से ज़्यादा 910 से 920 15 के टारगेट दोबारा से दिखाएगा। डिवीज लैब देखिए डिविज लैब में भी कमजोरी आता हुआ दिख रहा है फार्मा के जैसे। डिविज लैब नीचे के लेवल को खोल चुका है और अगर ये नीचे छियालीस सौ बीस को ब्रेक कर देता है तो छियालीस सौ पैंतालीस सौ दस तक के टारगेट भी बना देगा। डॉक्टर लाल पैथलैब की बात करें, सपोर्ट पर खड़ा है, छत्तीस सौ के नीचे ब्रेक होगा, सेल मार देंगे पैंतीस सौ के लिए, ऊपर सैंतीस सौ के ऊपर जाएगा तो बाय करेंगे अड़तीस सौ के लिए। और डॉक्टर रेड्डी देखिए यहाँ से ट्रेन लाइन के पास आ रहा है तो मुझे लगता है एक बार वापस एक अच्छे सपोर्ट जोन पे आया हुआ है। बाउंस करना है तो यही जगह है जहाँ से ये बाउंस करे, नहीं करना है तो फिर गिर जाता है। कल अगर ये चौवालीस सौ अस्सी को ब्रेक करता है तो चौवालीस सौ तक के टारगेट दे देगा। ग्लेनमार्क फार्मा में भी गिरावट है, मेरे ख्याल से यहाँ से अगर बाउंस करना है तो परफेक्ट जगह यही जगह है जहाँ से ये बाउंस कर सकता है। ऊपर पाँच सौ पाँच छः सौ को ब्रेक करेगा, पाँच सौ बीस तक के टारगेट देगा। ग्रेनुल्स इंडिया की बात करते हैं, ग्रेनुल्स इंडिया अप साइड में जाने के लिए तीन सौ बारह से पंद्रह को ब्रेक करें, तीन सौ बीस से तीस के टारगेट। लुपिन की बात करें तो लुपिन ने नीचे के लेवल खोला है, आठ सौ पचपन के नीचे कल जाएगा तो आठ सौ पचपन चालीस तक के टारगेट दिखा सकता है। ऊपर जाने के लिए आठ सौ सत्तर के लेवल को ब्रेक करना होगा। नोवार्टिस की बात करें आठ सौ के ऊपर जाएगा तो पॉजिटिव, अदरवाइज सात सौ पचास के नीचे आएगा तो निगेटिव। पिरामल में अभी छब्बीस सौ का रेजिस्टेंस है तो अभी छोड़ के चलेंगे इसको। स्ट्राइड्स फार्मा की बात करें, स्टार देखिए कमजोर चार सौ तिहत्तर पर आ चुका है वापस से। ऊपर जाने के लिए कम से कम पाँच सौ के लेवल को इसको ब्रेक करना होगा। नीचे चार सौ सत्तर को अगर ये किसी कारणवश ब्रेक कर देता है तो सेल कर देंगे चार सौ साठ के लिए। सन फार्मा की बात करें, इसने भी अपने इंपॉर्टेंट लेवल को ब्रेक कर दिया सन फार्मा ने। अब जो ये नीचे के साइड में लेवल खोल के रखा है, इसके पास सन फार्मा का लेवल है चार सात सौ बीस रुपये का। तो उम्मीद है अगर अपने लो को ब्रेक करता है सात सौ तीस को तो सात सौ बीस तक गिरने के चांस बनेगा। तो एक लाइन में सात सौ बीस पे लगाना चाहूँगा। टोरेंट फार्मा तीन हज़ार के ऊपर जाएगा तो तीन हज़ार एक सौ के टारगेट, नीचे की साइड में उनतीस सौ को ब्रेक करेगा तो अट्ठाईस सौ तक के टारगेट आ सकता है। वोकट फार्मा की बात करें चार सौ पचास के ऊपर बाय करेंगे वोकट फार्मा को और चार सौ साठ से अस्सी तक के टारगेट, सत्तर तक के टारगेट मिल जाएंगे। नीचे के साइड में अगर चार सौ बीस ब्रेक करता है सेल करेंगे चार सौ तक का टारगेट बना के दे सकता है। तो ये था NIFTY के फार्मा व्यू दोस्तों। चलेंगे मेटल की तरफ। मेटल में सबसे पहले मेटल इंडेक्स की बात करते हैं। तो मेटल इंडेक्स क्या है, चौवन सौ के पास में ट्रेड कर रहा है, तिरपन सौ सत्ताईस सौ। कल भी इस पर बात हो चुकी थी कि मार्केट को गिराने में रोल निभा सकता है। अगर ये तिरपन सौ के नीचे आएगा तो और कमजोर हो जाएगा, क्योंकि इसके पास यही ट्रेन लाइन का एक रेजिस्टेंस है जहाँ से ये ऊपर जा रहा है। अब जब तक चौवन सौ सत्तर पचहत्तर को ब्रेक नहीं करेगा ये मजबूत नहीं होगा। तो अडानी इंटरप्राइजेस पर नज़र रखिए, काफ़ी कमज़ोर हो चुका है। नीचे एक सपोर्ट है सोलह सौ का, सोलह सौ के ऊपर रुकना चाहिए इसको। अगर रुक गया तो अच्छी बात है, नहीं तो ये पंद्रह सौ पचास तक चलाएगा। नीचे कल सोलह सौ तीस ब्रेक करता है, पैंतीस ब्रेक करता है, सेल करेंगे सोलह सौ के टारगेट के लिए। एपीएल अपोलो की बात करें, एपीएल अपोलो जब तक नौ सौ पचास को ब्रेक नहीं करे, मैंने कहा था यहाँ से ये रेजिस्टेंस एरिया है, अगर टारगेट कंप्लीट है, डबल टॉप बनाया, ट्रिपल टॉप टाइप का बना लिया, अब जब तक इसके ऊपर नहीं जाएगा मजबूत नहीं होगा। नीचे आठ सौ पंचानवे को ब्रेक करेगा, नीचे आठ सौ पचासी तक के टारगेट इंट्राडे में आपको दिखा सकता है।
अब एपीएल अपोलो तो आप समझ गए, आप चलेंगे कोल इंडिया की तरफ। कोल इंडिया ने भी नीचे के लेवल को तोड़ा है। देखिए सब सारे स्टॉक्स आपको एक महत्वपूर्ण लेवल को ब्रीच करता हुआ दिखाई दे रहा है। आप यहाँ से देखें कोल इंडिया इस लेवल पर एक सपोर्ट था कोल इंडिया को, लेकिन इसको इसने टच कर लिया, क्लेम कर लिया। अगर ये नीचे की साइड में एक सौ सैंतालीस से 48 को ब्रेक करता तो ये कमज़ोर हो जाएगा। हिंडाल्को की बात करें, हिंडाल्को 440 के ऊपर जाएगा तो 450 से 60 के टारगेट, नीचे की साइड में गिर रहा है तो अगर ये 416-15 को ब्रेक करता है तो 400 तक आ सकता है। हिंदुस्तान कॉपर की बात करें 120 के ऊपर जाएगा तो 125 से 30, लेकिन 110 के नीचे आने पे यहाँ पे एक सपोर्ट है, इसके नीचे आने पे ये खराब होगा, 100 तक का टारगेट लगेगा। हिंदुस्तान जिंक मजबूत है, 350 बावन के ऊपर रेजिस्टेंस लेता हुआ दिखा रहा है, तो 355 के ऊपर आप पोजीशन बनाएंगे 360 से 65 के लिए। दूसरी बात जिंदल स्टील की बात करते हैं, जिंदल स्टील अप साइड में ऊपर जाएंगे तीन सौ पैंसठ से छियासठ के ऊपर निकलेगा तो 380 का एक टारगेट दे सकता है। जे एस डब्ल्यू स्टील की तरफ 660 का एक रेजिस्टेंस है, नीचे 640 के आसपास का एक सपोर्ट है, 635 के नीचे निकलेगा 620 का टारगेट देगा। मोइल की बात करें तो मोइल में अप साइड में मूवमेंट एक सौ बहत्तर के ऊपर निकलेगा, 175 तक का टारगेट आएगा। नेशनल एल्युमिनियम आएगा तो, तो वो एक फ्लैग पैटर्न बना रहा है नेशनल एल्युमिनियम। अब यहाँ पे देखते हैं कि क्या मामला है। नेशनल एल्युमिनियम का एक छोटा सा छोटा सा सपोर्ट एरिया है और यहाँ पे एक सपोर्ट प्राइस चार्ट का बनाता हुआ दिख रहा है। फ्लैग पैटर्न समझते हैं, बियरिश फ्लैग पैटर्न है और ये इस तरह से फ्लैग पैटर्न ये डेवलप कर रहा है नीचे के साइड में। अगर ये नीचे 89 को ब्रेक करता है तो 85 तक आ सकता है। एनएमडीसी की बात करते हैं, एनएमडीसी ऊपर के साइड में अगर 145-46 को ब्रेक करेगा तो 150 तक, अदरवाइज अगर ये नीचे गिर जाता है किसी भी कारणवश से तो ज़्यादा से ज़्यादा 135 के पास आकर रुक जाएगा, क्योंकि यहाँ एक मजबूत सपोर्ट बना हुआ है। रत्नावली मेटल्स देखिए शानदार 2000 के नीचे भयानक गिरावट, अभी छोड़ेंगे इसको, लो को ब्रेक करेगा तब सेल करेंगे, 1900 के नीचे सेल करेंगे 1850 के लिए। सेल की बात करें, सेल एक सौ छः सात के ऊपर जाएगा तो 110 का टारगेट। टाटा स्टील, एक टाटा स्टील में 1150 का एक रेजिस्टेंस है, टाटा स्टील को ब्रेक करने के बाद 1175 से 1200 तक और नीचे 1100 को ब्रेक करेगा तो 1075 तक का टारगेट देगा। वेदांता अभी छोड़ देंगे, अवॉइड करके चलेंगे। वेलस्पन कॉर्प की बात करें 170 के ऊपर निकले तो 72 से 75 तक का टारगेट वेलस्पन कॉर्प आपको देगा। तो दोस्तों ये था NIFTY के फार्मा के बाद मेटल पे व्यू। अब चलेंगे ज़रा IT पर और IT में सबसे पहले IT index को समझने की कोशिश करेंगे। तो IT index देखिए किस तरह से तेज़ी से नीचे की साइड में आ रहा है और अपना इंपॉर्टेंट लेवल 34,300 तक को टच करने की कोशिश कर सकता है। 34,300 के नीचे जाने पे ही गिरावट आएगी और यहाँ पर अगर अपने लो को यानी 34,800 को ब्रेक कर देता है ये किसी भी कारणवश नीचे की साइड में, तो और भी खराब स्थिति पैदा हो जाएगी जो डायरेक्ट शो 34,300 तक लेके आ जाएगा। तो ये ध्यान में रखना है मैं IT पे। इसमें बिरला सॉफ्ट की बात करें तो सारे सपोर्ट की तरफ आते हुए दिख रहा है। बिरला सॉफ्ट 460 के पास में सपोर्ट है, उसके नीचे जाएगा तभी खराब होगा, अदरवाइज ये खराब नहीं होगा।
और कोफोर्ज, कोफोर्ज ने नीचे का लेवल ब्रेक किया पाँच इक्यावन सौ, देखिए अपना सपोर्ट बावन सौ को ब्रेक कर दिया। अब ये इक्यावन सौ को भी कल अगर ब्रेक कर देता है तो फिर ये पाँच हज़ार तक आ जाएगा। हैप्पीएस्ट माइंडसेट ऊपर की साइड में देखिए ब्रेकआउट दिया शानदार तरीके से। हैप्पीएस्ट माइंडसेट अप साइड में जो निकला है बारह सौ पचासी से तेरह सौ, बहुत ही शानदार। मैंने सारे शॉर्ट टर्म कॉल बना रखे थे लेकिन वीडियो नहीं दे पाया, इसके लिए माफ़ी चाहूँगा। रात तक में या फिर कल मॉर्निंग में देने की मैं कोशिश करूँगा शॉर्ट टर्म कॉल दिसंबर मंथ के लिए। सारे लेवल ये सब स्टॉक मेरे लिस्ट में थे, खैर कोई बात नहीं, अब हो जाता है कभी कभी सिचुएशन थकावट। कल रह गया वो लाई उसमें सिलेक्शन में क्या नाम लकी थर्टी के सिलेक्शन में, और आज थोड़ा सा थोड़ा घर का काम आ गया तो इस वजह से मैं कर नहीं पाया। चलिए अब हम यहाँ देखते हैं तेरह सौ पचास का एक रेजिस्टेंस एरिया है। तेरह सौ पचास के ऊपर जाने के बाद हम पोजीशन बनाएंगे चौदह सौ के लिए, लेकिन नीचे ब्रेक करता है बारह सौ पचासी को तो सेल भी कर सकते हैं बारह सौ साठ के लिए। एच सी एल टेक्नोलॉजी की बात करें तो देखिए नीचे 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 यहाँ तक आ सकता है, लेकिन चांस नहीं बनना चाहिए, लेकिन अपने काफ़ी लो के नज़दीक में बनाया हुआ इसने पोजीशन। तो अगर ये ग्यारह सौ पैंतीस को ग्यारह सौ तैंतीस को ब्रेक करता है तो ये फिर ग्यारह सौ बीस तक भी गिरने के चांस बना देगा। इन्फो एज की बात करते हैं, इन्फो एज में देखिए शानदार गिरावट, पाँच हज़ार छः सौ के नीचे कल अगर गिरता है तो ये पाँच हज़ार चार सौ, पाँच हज़ार पाँच सौ तक यानी पचपन सौ तक भी आ सकता है। इन्फोसिस इसने भी टेन लाइन, लेकिन इसका यही से एरिया है, इस एरिया से कई बार अपने आप को टेस्ट करके ऊपर गया। तो कल देखते हैं अगर अपने एरिया को लो को ब्रेक करता है सोलह सौ नब्बे को तो सोलह सौ अस्सी से सत्तर तक का टारगेट देगा। अगर ऊपर यहीं से बाउंस करके ऊपर निकलता है सत्रह सौ पाँच को तो सत्रह सौ बीस तक जा सकता है। जस्ट डायल की बात करें सात सौ पचास के ऊपर जाने के बाद बाइंग आएगी सात सौ अस्सी से आठ सौ के टारगेट के लिए। एल एन टी इन्फोटेक चौंसठ सौ के नीचे कमज़ोर होगा, उसके पहले सेल नहीं करेंगे। चौंसठ सौ के नीचे आएगा तो ज़रूर सेल कर लेंगे। हाँ, अगर अपने लो पैंसठ सौ को ब्रेक करता है तो चौंसठ सौ तक आ सकता है। माइंड ट्री की बात करें तो माइंड ट्री भी चार हज़ार छः सौ के ऊपर बाइंग और नीचे चार हज़ार तीन सौ सत्तर के नीचे सेलिंग करेंगे चार हज़ार तीन सौ के लिए। एम्फासिस की बात करें तो एम्फासिस में एक मोमेंट देखिए, एम्फासिस में मैंने इंट्राडे कॉल दिया हुआ था अपने मोबाइल एप्लीकेशन और टेलीग्राम चैनल पे, इसने अच्छा टारगेट बना के एम्फासिस ने दिया, लेकिन अपने आप को होल्ड नहीं कर पाया। जो गेन इसने किया था एम्फासिस ने वो होल्ड नहीं कर पाया। हालांकि सारे टारगेट अचीव किए, लेकिन वहाँ से फिर गिरावट आ गई और नीचे आके क्लोज किया। कल तीन हज़ार के नीचे निकलता है तो आपको एक नीचे का मूवमेंट दिखा सकता है उनतीस सौ पचास तक। पेटीएम, पेटीएम में सत्रह सौ के ऊपर जाने के बाद पेटीएम में एक मूवमेंट करेगा जो सत्रह सौ पचास से अठारह सौ तक जा सकता है। नीचे गिरता है सोलह सौ को तो ये चौदह सौ तक भी आ सकता है वापस। टीसीएस की बात करें, टीसीएस ने देखिए बहुत ही तगड़ा आज गिरावट दिया, पौने तीन परसेंट की गिरावट। पैंतीस सौ का एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है तो पैंतीस सौ के पास इसको रुकना चाहिए। टीसीएस की टाटा इलेक्ट्रिक की बात करें, छः हज़ार का एक रेजिस्टेंस एरिया है। देखिए छः हज़ार, छः हज़ार के ऊपर जब तक नहीं जाए तब तक कोई भी पोजीशन हम नहीं बनाएंगे। छः हज़ार के ऊपर जाएगा तो बासठ सौ का टारगेट बनेगा। नीचे की साइड में पाँच हज़ार छः सौ को ब्रेक करेगा तो चौवन सौ तक के टारगेट बनेंगे। टेक महिंद्रा अप साइड में जाने के लिए सोलह सौ चालीस के ऊपर जाएगा तो सत्रह सौ और नीचे अगर ये पंद्रह सौ पचास को ब्रेक करता है तो पंद्रह सौ तक आ सकता है।
विप्रो की बात करते हैं, विप्रो में होल्ड करेगा 640 के ऊपर तो बाय करेंगे 660 के लिए, नीचे 620 को ब्रेक करेगा तो 610 के लिए सेल करेंगे। तो ये था मेटल के बाद IT पे भी। अब चलेंगे ज़रा FINANCIAL स्टॉक की तरफ, जिसमें बजाज फाइनेंस है सबसे पहले। अभी देखिए बजाज फाइनेंस लो को ब्रेक करता है 6900 को, तो 6800 तक आराम से गिरा देगा। बजाज फिनसर्व अपसाइड में तो भी मामला गड़बड़ हो गया, 16800 के नीचे आने पे ये 16500 तक लेके जाएगा, ऊपर कम से कम 17200 को ब्रेक करेगा तो 17400 के टारगेट बनेंगे। चोला फाइनेंस 580 के ऊपर बाय लेंगे, अभी नहीं कुछ करना है, 550 के नीचे सेल करेंगे, टारगेट 540 का। इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस छोड़ के अवॉइड करेंगे, नीचे 240 ब्रेक करेगा, 235 का एल I C. Up side में अगर 390 ब्रेक करेगा तो 400 और नीचे के साइड में 375 ब्रेक करेगा तो 360 का टारगेट। एल एन टी फाइनेंस अस्सी के ऊपर जाने के बाद मूवमेंट बनेगा बेरासी के टारगेट के लिए, नीचे सत्तर को ब्रेक करेगा तो 75 का टारगेट। मन्नपुरम फाइनेंस 175 के ऊपर बाय करेंगे 180 के टारगेट के लिए और 185 बाय ऑन डिप करना है, लॉन्ग टर्म स्टॉक है, portfolio stock. M N M finance की बात करते हैं तो भी छोड़ के चलेंगे, 166 के ऊपर जाएगा तो 170 के टारगेट, नीचे अगर एक सौ अंठावन ब्रेक करेगा तो 155 का टारगेट। मुथूट फाइनेंस अभी कुछ नहीं करेंगे, 1510 के ऊपर जाने के बाद बाइंग आएगी। और एस आर ट्रांसफिन होल्ड कर रहा है बहुत अच्छे से, 1480 70 को ब्रेक करेगा तो 1500 तक के टारगेट भी बना सकता है एस आर ट्रांसफिन। तो दोस्तों ये था NIFTY के फार्मा, मेटल, IT और साथ ही फाइनेंशियल पे मेरा अपना व्यू। पसंद आया तो फीडबैक जरूर दें और RK TRADING mobile आपको डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड कर सकते हैं लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए और टेक्निकल चार्ट स्टडी मटेरियल के लिए। तो मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।